Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं OLECTRA GREENTECH SHARE के ऊपर। इन डिटेल में बात करेंगे, टेक्निकली बात करेंगे, साथ ही साथ बात करेंगे क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर भी, क्योंकि क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट जो है आपको बहुत ही शानदार रहा है। तो इसी वजह से जो है हम लोग यहाँ पे क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर भी बात करेंगे और साथ ही साथ बात करेंगे टेक्निकली लेवल्स के ऊपर भी। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आराम से लास्ट तक देखिएगा। और इन केस अगर आपको भी किसी स्टॉक के ऊपर एनालिसिस वीडियो चाहिए तो फिर आप पोस्ट कर सकते हैं अपने कमेंट सेक्शन में जो है अपने स्टॉक के नेम को। आगे के वीडियोस में हम लोग उन सभी स्टॉक्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। OLECTRA GREENTECH के शेयर में अगर देखेंगे तो स्टॉक में आज तकरीबन सवा पाँच परसेंट का एक जोरदार गिरावट देखने को मिला। कंपनी का रिजल्ट आया और मॉर्निंग सेशन से ही स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा था और मार्केट में भी आज एक बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला। स्पेशली स्मॉल कैप और मिड कैप में बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला और इसी वजह से बहुत से लोगों का पोर्टफोलियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। और एक चीज़ यहीं से आपको समझना चाहिए, जो कभी भी जब मार्केट लगातार कंटिन्यूअसली ऊपर जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक नहीं होना है। ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखना चाहिए, जो अगर ऊपर जाएगा तो करेक्शन होगा। और जब मार्केट लगातार नीचे आने लगता है तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए, जो मार्केट अगर नीचे आ रहा है तो वापस से ऊपर जाएगा। तो ये जो स्विंग है, आप मार्केट को देख के अपने मूड को स्विंग मत कीजिए। आपके बैक ऑफ द माइंड में ये चीज़ें हमेशा होनी चाहिए और आपके पास हमेशा अपना प्लान होना चाहिए, आप कौन से स्टॉक में एंट्री लेने वाले हैं, किस वजह से एंट्री लेने वाले हैं और किस वजह से आप एग्जिट करने वाले हैं। ये टेक्निकल भी हो सकता है, फंडामेंटल भी हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग रिजल्ट के ऊपर बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे हम लोग लगातार इंपॉर्टेंट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं, जिससे कि आपको एक गाइडेंस मिलता रहे जो किस कौन से स्टॉक में एक अच्छा तेजी दिख रहा है, कौन से स्टॉक में गिरावट दिख रहा है, कौन से स्टॉक में जो है इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न ब्रेकआउट हो रहा है। ये सभी पॉइंट्स जो है हम लोग लगातार आपको कवर करते रहते हैं। और इनकेस अगर आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाय करना है, कौन से लेवल पे बाय करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। तो चलिए वापस से हम लोग चलते हैं OLECTRA GREENTECH SHARE के ऊपर। सबसे पहले क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो फिगर्स आप देख रहे हैं ये लैक्स में है, तो आप इसको करोड़ में मत कीजिएगा क्योंकि यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है जो ये आपको लैक्स में है।
सितंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट आया है 51,407 लाख का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हुआ है। अगर हम लोग यहाँ पे जून क्वार्टर के कंपैरिजन में देखेंगे तो 30,418 लाख का यहाँ पे रेवेन्यू था, तो मोर देन तकरीबन जो है आपको 70% का jump quarter on quarter basis पे देखने को मिल रहा है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट 75% का जंप जो है हम लोगों को ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो है यहाँ पे 29,786.62 लैक्स का जो है आपको रेवेन्यू जनरेट किया था कंपनी ने। अगर हम लोग यहाँ पे हाफ ईयरली की बात करेंगे तो हाफ ईयरली में भी जो है यानी कि फर्स्ट टू क्वार्टर्स में लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इस ईयर में जो है 60% का जंप देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोग net profit profit before tax की बात करें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी एक अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। और नेट प्रॉफिट की अगर बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट 4,819 लाख जो है कंपनी ने यहाँ पे पोस्ट किया है, जो कि आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मोर देन 100% तकरीबन जो है 140% का जंप यहाँ पे दिख रहा है। और अगर हम लोग यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हम लोगों को almost similar kind of jump यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर चलते हैं। रिजल्ट बहुत ही अच्छा कंपनी का आया है। और अगर हम लोग मैनेजमेंट के कमेंट्री की बात करेंगे, क्वार्टर वन के रिजल्ट के बाद जो आपको कॉन कॉल हुआ था उस कॉन कॉल को अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मैनेजमेंट से पूछा गया जो आपका टारगेट था 2000 बस का इस ईयर में, बट आपने क्वार्टर वन में 156 बस का ही ओनली डिलीवर किया है, तो क्या आपको लगता है जो टारगेट मीट हो पाएगा? तो यहाँ पे जो है आपको मैनेजमेंट के द्वारा ये बोला गया है जो जितना क्वार्टर में वन में हुआ उसका डबल जो है हम लोग क्वार्टर टू में डिलीवर करने की कोशिश करेंगे और रेस्ट जो क्वांटिटी है वो आपको सेकेंड हाफ में थाउजेंड प्लस जो है हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो सेकेंड हाफ में यानी कि फाइनेंशियल ईयर के सेकेंड हाफ में जो आपको अक्टूबर टू मार्च का पीरियड होता है, इस पीरियड में आपको थाउजेंड प्लस बस का उन्होंने टारगेट किया हुआ है। इसके साथ ही अगर बात करेंगे तो इसके पीछे का वजह जो उन्होंने दिया है, तो यहाँ पे उनके प्रोडक्शन में जो है थोड़ा सा कुछ आपको इशू था जिसको कि रेक्टिफाई कर लिया गया है। इसके साथ ही जो अभी आपको करंट कैपेसिटी है 200 नंबर्स पर मंथ का, इसको आपको इंक्रीज किया जाना है और ये आपको 400 नंबर्स पर मंथ जो है वो आपको इंक्रीज किया जाएगा, यानी कि 100% का जंप कैपेसिटी में, कैपेसिटी को 100% से इंक्रीज किया जाना है। इसका मतलब है जो कंपनी के पास जो है आपको ऑर्डर्स आ रहा है, कंपनी एक्सपेक्ट कर रहा है जो और भी एक बड़ा जो है लगातार कंटिन्यूअस बेसिस पे ऑर्डर मिल सकता है, तभी जो है आपको कंपनी अपने कैपेसिटी को एक्सपेंड कर रहा है, क्योंकि जब तक ग्रोथ कंपनी को नहीं दिखेगा कोई भी कंपनी जो है आप आगे आपको कैपेक्स नहीं करेगा। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो गवर्नमेंट का फोकस भी आपको इस लेवल के ऊपर है। ऑलरेडी अगर आप देखेंगे तो जो बड़े-बड़े शहर, शहर्स में हैं, जैसे दिल्ली हो गया या फिर आपको मुंबई हो गया, इन सभी में जो है फेम जो एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोग्राम था जिसके अंडर आपको इलेक्ट्रिक बस देना है सिटी में, तो उसका भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियरी ओलेक्ट्रा आपको होने वाला है। और साथ ही साथ जो है पीएम ई सेवा, सेवा का भी सेकेंड टेंडर जो है वो आपको पाइपलाइन में है। चलिए अब अगर हम लोग चार्ट्स के ऊपर बात करते हैं, हम लोग मंथली चार्ट के ऊपर बात करते हैं, क्योंकि मंथली चार्ट से आपको काफ़ी कुछ जानकारी भी मिलेगा और डेली वॉलेटिलिटी अभी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे अगर आप मंथली चार्ट को देखेंगे तो क्लियरली आपको दिख रहा है जो स्टॉक में नॉन स्टॉप रैली हुआ है। यहाँ पे स्टॉक में जो है तकरीबन 400 एंड यहाँ पे जो रैली स्टार्ट हुआ था 374 का लो लगा था in the month of February 2023। उसके बाद एक हाई लगाया, यहाँ पे रिट्रेसमेंट किया, वापस से एक तेजी हुआ। अगेन यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक रिट्रेसमेंट देखने को मिल रहा है और स्टॉक जो है अपने एक बेहद ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन 1500 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। ऑलरेडी एक अच्छा रिजल्ट आ चुका है, स्टॉक कंसोलिडेट कर चुका है, स्टॉक में एक करेक्शन भी हो चुका है। यहाँ पे एक तेजी देखने को मिल सकता है जब जो है आपको स्टॉक इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करना स्टार्ट करेगा। तो अभी के लिए जो है यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए, हम लोग वेट करेंगे पेशेंस के साथ, क्योंकि मार्केट भी थोड़ा सा करेक्शन मोड में है, तो यहाँ पे अननेसेसरी का रिस्क हम लोगों को नहीं लेना है। यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा जब स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलेगा और एक बार स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलने लगेगा तो फिर इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है और स्टॉक ऊपर की साइड में जो है वापस से फ्रेश ऑल टाइम हाई लगाने के लिए जा सकता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है तो आप यहाँ पे होल्ड करें, नीचे की साइड में इमीडिएट सपोर्ट जो है 1500 का है। अगर फ्रेश बाइंग करना है तो फिर आप वेट करेंगे इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।